नमस्कार दोस्तों मैं कर्णल अजय सीओ अजय एस्ट्रोमानी ग्रूप फास्ट ग्लोबल एस्ट्रोफनाइस डिजिटल चैनल से आप से मुखातिब होता हूँ आज 12 नौबर सन 2021 शेर बजार एग्रोजीन्स एवं कमोडिटी बजार का आज का भविश्यफल दोस्तों इससे के पहले हम आगे चले हैं हम आज की प्लैनेटिकल कंडिशन पर भी बात कर लेते हैं आज चंद्रमा कुंब रासी में हैं गुरू एवन शनी मकर राशी में होंगे सूरे बुद्ध एवं मंगल का अदुद संग में तुला राशी में हो रहा है केतुग्रय वरच्छिक ना कर सकते हैं आप भारतिय शेर बजार में वेदानता शिपिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया एवं बाटा के उपर नज़ा रख सकते हैं रेडिको खेतान के अंदर करना भी उचित रहेगा एग्रो वाच दोस्तों आपको याद होगा कल हमने गवार सीट के उपर तेजी की बात कही थी हल्दी के अंदर और जीरे के अंदर भी तेजी की बात कही थी और तीनों ही भविश्वणी अक्षरत सर्ते साबित हुई आज जीरा के अंदर तेजी जार होने की सूचना मिल रही है गौरतलब है कि दक्षिन भारत हल्दी का अधिक्तम उत्पादन करता है चने के उपर हमारे लगातार एपिसोड आप तक पहुच रहे हैं चने दाल के अंदर भी सुदार की संभावना बन सकती है गौरतलब है कि तिलहन के साथ साथ दलहन कर पर बड़ी तेजी को देखते वे सरकार ने दलहन पर स्टॉक लिमिट लगाने का फैसला किया इसके अतरिक NCDX के उपर भी चने के वायदे के उपर रोक लगा दी गई इससे चने के भावों के अंदर बड़ी गिरावट देखने को मिली स्पॉर्ट और फीचर के अंदर लेकि नजर आ रही हैं सोयाबीन के अंदर भी कमजोरी की संभावना बन सकती है दोस्तों याद रखिए खादे तेलों पे तेजी पे लगाम लगाने के लिए सोयाबीन एवं दूसरे खादे तेलों पर आयात यानि आयात शुल्क यानि इंपोर्ट डूटी भी कमी कई गई इसके अग्रिकल्चर सेस के अंदर भी बड़ी कमी सरकारदारा की गई ताकि खादे तेलों में गिरावट हो और महगाई पर काबू किया जा सके गवार्ट सीट सरसो सोयाबीन कपास पर आप हमारी विशेश रिपोर्ट भुक्तान करने पर प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों आपको याद होगा गवार्ट सीट के उपर कापास यानि कॉटन के उपर प्याज के उपर हमारी सभविश्वानिया अक्ष्रत सत्य सावित होती देखी जा रही हैं कमोडिटी वाच आज नेच्रल गैस में उपरी इस्तरों पर मुनाफ़ा वसूली की संभावना बन सकती है गौरत मिस्तर भी देखा गया जब बर्दस गिरावट उपर के सर से देखी गई उमीद है कि आपने भरपूर लाव उठाया होगा एक काम की बात 1981 में जनम लेने वाले सभी कारोबारियों के लिए एक विशेश समय हैं मजबूत ग्रह आपको तरक्की लाव एवं समान दुला सकते हैं जबकि जनम पत्रीका में कमजोर ग्रह नौकरी में समस्या कारोबार में समस्या उद्योग धंदों में ताला बंदी एवं भागिदार में आपस में अन्मन जैसी समस्याओं को जनम दे सकता है बड़ा कर्जा लगातार बड़े खर्चे सर माथे पर आ सकते हैं आप अपनी जनम पत्रीका के माध्यम से आपका व्यापार व्यासाय नौकरी एवं शिक्षा के अतरिक्त प्रोफेशनल हाइस्ट कॉंपिटेंस कहां आप अधिक्तम लाब कमा सकते हैं ये भी भारते जोतिश के माध्यम से जानना संबव है दोस्तों आपको हमारे एपिसोड कैसे लगते हैं इसके बारे में अपनी राय आवश्य दीजेगा कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपने सुझाव आवश्य दीजे और अपनी प्र